हेलो फ्रेंड्स, नेबर संशेन, ये एक आसकर विनिंग शॉट मुवी इस वीडियो में आपको आज में एक्स्प्लेंड करने वाल हो, ये बहुत ये अच्छी मुवी है और एक लिसंज के साथ आती है, जो जली शुरू करते है, मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक अबार के साथ चैर्ट हो ने कing लिए बेटते हैं। इनकी डिनर की टेपल के के पास एक बड़ी सी विन्डो होती है, इस विन्डो से वो दुसरे बिल्दिग की विन्डो देख सकते हैं। जब इस विन्डो ते वोँ देखते तो वहाँ उन्हें एक कपल दीखता है। एक दूसरे चाहिए ये भी उससे कहता है मदर केती कि हम तो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे हमें क्यों लाइट बन करने है वो अपना माइड जेंच कर दिये और लाइट बन कर वही बेट जाती है अब हमें दिखता है ये थोड़े दिन गुजर चुके मदर अपने बच्चों को बाहर घुमा मदर उस पर चीट कर बोलती है कि तुम घर में कुछ भी ध्यान नहीं देते बच्चों का सब ख्याल वगरा भी मुझे ही रखना पड़ता है उन्हें बाहर भी मुझे ही लेकर जाना पड़ता है तुम सिर्फ अपनी दुर्बिन लेते हो और किड़के से जागते रहते हो फ मेशें हैं पार्टी करते रहते हैं यह भी मदर फादर देखते हैं इrieं बहुत ही जलस महसूस होता है इनकी जो लाइफ है यह बहुत ही स्टेबल है अमने बच्च्छे हैं inकी फैमिली है पर फिर भी इन्हें अपनी जो 20s है जिस तरह से वो एन्जॉय करते थे उस तरह से कभी भी एंज्वा नहीं कर पाते इसे उन्हें दूख होता है फादर फिर मदर को पास बुलाता है उसे हाग करता है जब इनके घर क्रिस्मस भी होता है तो फिर भी यकी बाहर नहीं जापाते है घर कोई डेकोरेट कर रहे थे और जैसा इनका रूटीन होता है ये रात में इन्हें सब कुछ साफ अगरा करना पड़ता है इसी तरह से मदर आज साफ भी कर रहे होती है मदर फिर से नेबर के याँ देखती है तो वहाँ पार्टी चल रहे होती है नेक सिन में हमें ये फैमिल ब्रिकफास करती है ये देख रहा होता है अब ये जो फादर है ये नेबर्स पर हमेशा नजर नहीं रखता जब रात होती है तो मदर को ही लगता है कि उसे देखना चाहिए कि ये नेबर क्या कर रहे है ये फादर की दूर्बिन ले थी है उसे देखने लग जाती है इस वाइफ ने अपने हस्बंड को कहा था जब रात हो जाती है ये उसे पता चल जाता है वो देखती है कि जो उसके नेबर से उसकी जो वाइफ है वो अपने हस्बन को कॉंसोल कर रही है यहाँ कुछ प्रावलम हो चुका है यह उसे पता चल जाता है यह जो नेबर सोते हैं बहुत दिन तक घर पर नहीं होते थोड़ी दिन बाद जब एक घर पर वापस आ जाते हैं तो as a general curiosity फादर मदर से बोलता है कि एक कहा थे उसने नेबर को दिखा होता है जो नेबर हस्बन होता है उसके बारे में कहता है कि कुछ अच्छा नहीं दिख रहा उसके लिए थोड़ा सा worry करता है थोड़ा वक जब गुजर जाता है तो mother फिर से खिडके से झाग कर देखती है उससे फिर दिखता है कि जो नेबर है उसके बाल जहड़ चुके है उसे मिलने के लिए उसके mother ऑन फादर आये है वो पेड़ पर होता है वो अपने नेबर के लिए वरी करती है राद में फिर एक बार जब वो खिड़के से देखती है तब उसे मालूम होता है कि जो नेबर था वो मर चुका है नेबर की वाइफ रो रही है इसे बहुत ही बुरा लगता है और अगली बिल्डिंग में वो देखने के लिए चली जाती है नेबर की बॉड़ी होस्पिटल में जा रही होती है नेबर की वाइफ जो थी है उसके पास ही आ जाती है मदर उसे कंसोल करना चाती है उसे कुछ बोलनी पाती तो neighbor की जो wife होती है वही बोलती है मैं तुम्हें चांदती हूँ हमारे apartment से तुम्हारे apartment दीखती है तुम वही हो जिसके तीन बच्चे है तुम्हार husband है वो कहती ही कि तुम्हें आजिब लगगा और असे अब अपनी family के बारे में एक नया perspective मिल चुका है हमेशा दुसरी के life में जागते हमारे पास जो है वोसे हम appreciate नहीं करते एक beautiful message ये movie देकर जाती है जो neighbor थे उन्हें लगता था कि उनकी भी इतनी अच्छी family होनी चाहिए क्योंकि उनके past family नहीं थी जो mother and father थे उन्हें जो freedom neighbor के पास था वो नहीं था और फिर से जैसे वो 20s में थे वैसे नहीं जी सकती थे उनकी life stable हो चुकी थी पर कभी-कभी उने भी मजा करना था ये दोनों एक दुसरे से जलते थे पर अपनी life कितनी perfect है एक दुसरे को गभी पता नहीं था जब neighbor मर चुका है तो mother को अपना या perspective मिल जाता है कि उसके past जो है वो कितना valuable है पेस्ट lesson के साथ ये movie end हो जाती है इस बार मैंने एक नया experiment किया है इसमें मैं short movies को explain करना चाहता हो अगर आपको और भी ऐसी वीडियो चाहिए होगी तो please comment में बता दीजेगा यानि कि मैं और भी short movies पर वीडियो बनाता रहूं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो please इस वीडियो को like कर दीजे बहुत सारी movies में लेकर आता रहता हो तो इसलिए आप subscribe भी कर दीजेगा bell notification icon भी दबा दीजे इननी कि आप कुछ भी miss ना कर पाए हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये